पिछले कुछ दिनों से यानी सबसे नया साल शुरू हुआ है हालिया विधानसभा चुनावों में कमजोर पड़ी भाजपा अपनी इस्थिती सुधारने की कोशिश कर रही है इसने कड़वी राजनीती को भी आगे बढ़ाया है जिसे हम आगामी लोकसभा चुनावों में देखेंगे जो अपरेल मई में होने वाले हैं इसकी शुरुवात एन आई को दिये परधान मंतरी के इंटर्व्यू से होती है जिसे हाल के ही महीनों में नरेंद मोदी ने कई इंटर्व्यू दिये हैं इस उस 95 मिनट के इंटर्व्यू में जो सबसे चौकाने वाली बात थी वह यह की परधान मंतरी जो आम तवर पर आकरामक रहते हैं और जिन से विरोधियों की बखिया उधेरने और आगामी चुनाव को देखते हुए एजेंडा सेट करने की उम्मीद थी उन्होंने अपना यतोचित पच दिखाने की कोशिश करके एक अलग रणनीती अपनाई वह रच्छातमक दिखे अपनी और अपनी पार्टी के खिलाब लगे आरोपों और आलोचनाव पर सफाई दे रहे थे यह दर्शाता है कि भाजपा नुकसान की भरपाई करने के करम में समाज के उन वर्गों को फिर से लुभाने की कोशिश कर रही है जो उससे दूर जा सकते हैं ये ऐसे मतदाता हैं जो किसी एक पार्टी से नहीं बंदे हैं भाजपा के मुक समर्थकों में इनकी 18 से 19 फिस्दी की हिस्सेदारी है और जिनोंने 1998 और 1999 में बाजपेई के नेत्रत में भाजपा का समर्थन किया था और 2014 में नरेंद्र मोदी को आसानी से सत्ता में पहुँचाया उधारण के लिए मोदी द्वारा भीड की हिंसा की आलोचना उन लोगों को आश्वस्त करने के लिए थी जिनें हिंसा और हत्या की पीड़ा जेलनी पड़ी है और जो सामूदाइक संघर्ष को अपने जीवन का हिस्सा नहीं बनाना चाहते हाला की उन्होंने हिंसा और हत्या के लंबे समय बाद उसकी आलोचना की है दिल्चश्प बात यह है कि उन्होंने एक खास बात कही कि उनकी सरकार ने जो भी किया है वह सब मध्वर्ग के लिए किया है मध्वर्ग मोदी का सबसे पक्का समर्थक रहा है लेकिन बाद में SCST, अत्याचार, अधिनियम, नोट बंदी और GST जैसे मुद्वों को लेकर मध्वर्ग से असंतोष के संकेत मिले हैं उन्होंने मंदिर निर्मान को लेकर बढ़ाए जा रहे दबाव पर कटाच करते हुए कहा कि सरकार अधालत के फैसले का इंतिजार करेगी क्योंकि किसी विश सरकार को संबिधान के प्रती निष्ठा रखने की जरूरत होती है और फिर उन्होंने संग परिवार जिसने मंदिर निर्मान में देरी को मुद्दा बनाया है को भी आश्वास किया कि अदालत के फैसले के बाद वह मंदिर निर्मान के लिए अध्यादेश लाने पर विचार करेंगे उनकी इन बातों का मतलब यह होगा कि किसी भी तरह से मंदिर बनेगा यदि अदालत आयोध्या में मंदिर निर्मान की इच्छा जताती है तो मामला वही पर खत्त हो जाएगा लेकिन अगर उसने इसके खिलाफ फैसला दिया तो फिर सरकार न्याले के जिस्टी कोर्ड की परवा किये बिना मंदिर निर्मान के लिए विधाई रास्ता अपनाने पर विचार करेगी एक और दिल्चस्प बात यह थी कि कांग्रेस मुक्त भारत बनाने के अपने पहले विचार को लेकर उनका स्वर कुछ अलग था